आज बनाएंगे आलू की और धनिए की इतनी ज़्यादा यूनिक और हटके एक रेसिपी जो गारंटेड आप में से किसी ने भी कभी ट्राई नहीं करी होगी शायद। ये बनाना बेहद ही ज़्यादा यूनिक है। इसमें जो आलू हैं वो इतना बढ़िया टेक्सचर देके आपके तैयार होंगे कि आप अपनी उंगलियों को चाटते रह जाएंगे। 2 की जगह आप 4 रोटी खाने पे भी मजबूर हो जाएंगे। इतनी ज़बरदस्त ट्रिक और ये इतनी ज़बरदस्त रेसिपी है। दोस्तों इसके लिए हमने 4 उबले हुए आलू लिए हैं, तो फटाफट से इन 4 उबले हुए आलू को हम छील लेते हैं। चारों आलूओं को आप छील लें और उसके बाद एक किसी भी कटोरी में एक साथ रख लें। दोस्तों कटोरी में रखने के बाद एक फॉक की मदद से या फिर टूथपिक की मदद से आप इसमें ऐसे गाढ़े गाढ़े छेद कर दें। छेद करने का मकसद ये है कि जो इसके स्पाइसेस हैं वो अंदर तक जा सकें और अंदर तक इसका बढ़िया स्वाद और फ्लेवर दे सकें। इसलिए हमने चारों आलूओं में इसको ऐसे अच्छे से फॉक करके पिक करके कम से कम 6-7 जगह से ऐसे करा है। आपको भी ऐसे ही कर लेना है। अब दोस्तों ये वापस से एक ही कटोरी में एक साथ छेद करने के बाद इकट्ठे कर लिए हमने। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे स्पाइसेस, जिन स्पाइसेस को हम इन छेद में अंदर तक चाहते थे चले जाएं। इसके लिए मैंने सबसे पहले नमक डाला, थोड़ी हल्दी डाली, थोड़ी लाल मिर्च पाउडर डाला, थोड़ी काली मिर्च भी डालूंगा और दोस्तों उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करूंगा ताकि जितने भी हमने छेद करे हैं उनमें अच्छे से चला जाए। लेकिन मिक्स करने से पहले इसमें हल्का सा सरसों का तेल ज़रूर डालें ताकि हल्का सा लिक्विड हो जाए मसाले और अंदर तक जा सकें। ये देखिए दोस्तों आपको कैसे इसको अच्छे से घुमा लेना है ताकि पूरा का पूरा मसाला अंदर तक चला जाए। बस ये मसाला अब लगता है अंदर तक अच्छे से चला गया है और आलू कुछ इस तरीके का आपको मिलेगा। अब दोस्तों आपको 5 से 10 मिनट इनको साइड रख लेना है और उसके बाद दूसरी तरफ एक पैन को ऑन करके उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लें। ऑयल डालने के बाद इसमें अच्छा खासा जीरा जाएगा। ये जीरा जितना अच्छा होगा उतना ही बढ़िया लगेगी ये रेसिपी। साथ ही में हरी मिर्च और लाल मिर्च साबुत, जिसमें से आपके पास अगर हरी मिर्च या लाल मिर्च नहीं है तो कुछ भी एक आप छोड़ सकते हैं। इसको सिर्फ आपको आधे मिनट से भी कम ही आपको ऐसे सौटे करना है और फटाफट से आपको प्याज काट लेना है। प्याज मैंने थोड़ा बड़ा इसलिए रखा है क्योंकि वैसे भी इसको मैंने ग्राइंड करना है, पीस लेना है, तो प्याज बड़ा हो या छोटा हो फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस आपको प्याज को तब तक यहाँ पे भूनना है जब तक थोड़ा ब्राउन ना हो जाए। साथ ही में मैंने इसमें जिंजर गार्लिक थोड़ा पेस्ट डाला है। अगर आप जिंजर गार्लिक पेस्ट ना डालना चाहते हैं तो आप ऐसे भी अदरक और लहसुन सिंपल भी चॉप करके डाल सकते हैं, क्योंकि वैसे ये सारा मिश्रण हमने पीसना ही है। तो आपको इसको तब तक ऐसे सौटे करना है जब तक ये थोड़े से गोल्डनिश ब्राउन ना हो जाए ये आपके जो प्याज हैं। लगभग इसे 3 से 4 मिनट लगेगा और ये बहुत ही अच्छे गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स आपके सामने है, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं थोड़े बहुत। अब इसमें दोस्तों मैंने धनिया धोया हुआ रखा है, वो डंठल समेत मैं इसमें ऐड करूंगा। जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया था आलू और धनिए की ये बहुत ही बढ़िया यूनिक रेसिपी है, तो इसलिए मैंने इसमें धनिया डंठल समेत ही ऐड करना है।
बस ये डंठल समेत धनिया इसमें ऐड हो चुका है। अब आपको इसको तब तक भूनना है जब थोड़ा तक धनिया सुकड़ ना जाए, बहुत ही थोड़ा। और ये लगभग सिकुड़ चुका है, तो अब हमें इसे ठंडा होने का वेट करना है और उसके बाद इसे पीस लेना है। तो इसको हम ठंडा होने के बाद फटाफट से पीस लेंगे। अब मैंने इसे जार में डाल लिया है। थोड़ा सा पानी ऐड करूँगा और इसे पीस लूँगा। जब तक दूसरी तरफ वापस से हमने यही पैन लेके हमने इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है। दोस्तों अभी जो हमने आलू आपके सामने मैरिनेट टाइप कुछ करके रखे थे छेद करके, वो अब आलू इसमें हमने चारों एक एक करके रख लेने हैं और इनको हल्का सा ब्राउनिश करना है। थोड़ा एक करारी परत इसके ऊपर लानी है और ये इस ऑयल में बहुत ही अच्छी इसके करारी परत आ जाएगी। आलू 80% तो वैसे ही पका हुआ था क्योंकि ये बॉयल्ड आलू था, और अभी आपको इसको ऐसे अच्छे से इसमें परत ले आनी है। ये देखिए कितना अच्छा अच्छे से सौटे हो रहा है और कितना अच्छे से ये आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो रहा है। बस आपको अच्छे से दोनों साइड से ऐसे अच्छे से पका लेना है और उसके बाद आपको वापस इन आलूओं को बाहर निकाल लेना है। तो आलू हो चुके हैं थोड़े ब्राउन, तो अब हमें इन पे एक करारी परत आने के बाद निकाल लिया है बाउल में। अब जो ये तेल बच जाएगा नीचे, इसमें हम इसका मेन अब तड़का लगाने वाले हैं। और तड़का लगाने के लिए मुझे एक साबुत काली मिर्च और थोड़ी सी मैंने काली मिर्च के साथ साथ लंबी इलायची भी ली है, मोटी इलायची जिसे कहते हैं। बस इसमें आप इसको हल्का सा सौटे करें लगभग आधे मिनट के लिए, और उसके बाद दोस्तों आपको एक चम्मच इसमें बेसन ऐड करना होगा। आप ये खड़े मसाले नहीं भी डालें, लेकिन बेसन इसमें डालना कंपलसरी है। बेसन डालने के बाद दोस्तों आपको इसमें डालनी होगी हल्दी। बेसन सिर्फ आधे से भी कम मिनट आपको भूनना है, लगभग 15 सेकंड ही। हल्दी उसके बाद डाला, लाल मिर्च डाला, नमक डाला, धनिया पाउडर डाला। आप चाहें तो उसके बाद किचन किंग और गरम मसाला भी थोड़ा ऐड कर सकते हैं। बस कुछ इस तरीके से हमें मिश्रण मिल जाएगा। अब दोस्तों हम इसमें डालेंगे 2 से 3 चम्मच दही के। दही ध्यान रखें ताज़ी हो, खट्टी ना हो, नहीं तो सब्जी में खटास आ सकती है। ताज़ी दही है एकदम, और इसमें मैंने 2 से 3 चम्मच दही डालनी है। अब आपको इसको घुमाना है और तब तक इसको पकाना है जब तक ये सारी बंद के पैन को छोड़ने ना लग जाए सारा मिश्रण। जैसे अब ये थोड़ा चिपचिपा या गीला है, ये अपने आप हलवे की तरह तेल छोड़ने लगेगा और एक साथ इंटैक्ट हो जाएगा सारा मिश्रण। ये देखिए अभी ये पकाते पकाते आपके सामने बिल्कुल हलवे के जैसे हो जाएगा। बस आपको इसको तब तक पकाना होगा। अभी ये बाइंड नहीं आ रहा है, इसमें बाइंड नहीं हो रहा है एक दूसरे के साथ मसाला, लेकिन बहुत ही जल्दी होने लगेगा। लगभग इसको 2 से 3 ही मिनट लगेंगे। ये देखिए अब ये बाइंड होने लगा है और अब ये पूरा अच्छे से बाइंड हो जाएगा। अभी भी पूरी तरीके से नहीं हुआ है, ये देखिए। बस इसका मतलब अब ये मसाला आपका अच्छे से पक चुका है। मैं 10 से 15 सेकंड के लिए और थोड़ा वेट करूँगा। और दोस्तों अभी हमने एक जो मिश्रण तैयार करा था, जो प्याज भुने थे, जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला था, धनिया डाला था और जो मिक्सी में पीसा था, उस मिश्रण को अब मैं इसमें ऐड करने जा रहा हूँ। ये देखिए उस सारे मिश्रण को इसमें पैक करना है, आपको डालना है और उसके बाद अच्छे से मिक्स करना है। अब धनिया इसमें पूरी तरीके से भुना नहीं था तो इसलिए पेस्ट थोड़ा सा ग्रीनिश हो गया, लेकिन जैसे जैसे धनिया भूनता जाएगा, ये सारा पूरा मसाला भूनता जाएगा, ये जैसे चिपचिपा सा हो रहा है, ये पूरा एक दूसरे को बाइंड भी कर लेगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा क्योंकि धनिया पक जाएगा। आप देखोगे हल्का हल्का ग्रीनिश है अभी, जिससे हल्का हल्का ब्राउनिश और रेडिश होने लगेगा जैसे जैसे धनिया पक जाएगा। लेकिन इस सारी प्रतिक्रिया में इसको कम से कम 7 से 8 मिनट लगते हैं। ये देखिए कलर भी चेंज हो गया और अच्छे से बाइंड भी हो गया। बस अब ये मसाला इसका मतलब लगभग पक के तैयार हो चुका है। तो अब नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों मैं इसमें पानी डालता हूँ। जब तक पानी डाल रहा हूँ दोस्तों, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो, बहुत ही बढ़िया वीडियो आपके लिए बनाया है। प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर शेयर और हमारे पेज को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा दोस्तों। ये देखिए पानी डाला है हमने। आपको पतली ग्रेवी बनानी है तो पानी ज़्यादा डालें, मोटी ग्रेवी बनानी है तो पानी कम डालें। अपनी इच्छा अनुसार आप पानी को कम, घटा और बढ़ा सकते हैं। बस इसको अच्छे से इसमें पकने दें, लगभग 2-3 मिनट और अच्छे से पकाएं पानी के अंदर भी, और चाहें तो पानी थोड़ा और भी ऐड कर सकते हैं। बस ये कुछ इस तरीके से हमें मिल जाएगी ग्रेवी। अब फ्रेंड्स आप इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डाल सकते हैं, ये पूरा ऑप्शनल है, या फिर धनिया भी डाल सकते हैं। धनिया की वैसे ज़रूरत इसलिए नहीं क्योंकि पहले भी पेस्ट में धनिया डाला था, इसलिए मैंने थोड़ी कस्तूरी मेथी डाली है। इससे बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस आएगी, बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाएगी। इसमें बिल्कुल बाज़ार जैसी बनके घर में एकदम हाइजीनिक तैयार हो जाएगी। बस अब इसमें आपने जो अपने आलू सौटे करे थे वो ऐड कर लीजिए और लगभग 1 से 2 मिनट घुमा लीजिए। ये बहुत ही यूनिक, बहुत ही बढ़िया आपकी रेसिपी बनके तैयार है। आप इसका सेवन ऐसे कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत दिखने में, उतनी ही बढ़िया खाने में भी है। चाहे तो इसको ऐसे खा लें या फिर आलू चाहे तो तोड़ भी सकते हैं। मैं तो मोटे-मोटे आलू ही प्रेफर करता हूँ, लेकिन आप इन आलूओं को ऐसे तोड़ के भी खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं चलता हूँ। कैसी लगी ये डिश ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो और हमारे पेज को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं चलता हूँ, अपना और अपना ख्याल रखें।